साष्टांग नमस्कारह श्रीपुरं समुद्रतीरस्थह कष्चन ग्रामह कदाचित सच ग्रामह चंडमारुतक्कारनतह विशेशहानिम अन्वभवत बहुनी गुरुहानी उद्वस्तानी अभवन सांबशिवस्य अपी गुरुहं विनस्टं अभवत स्वग्रुहस्य समीकरनार्थम प्रतिवेशिनह प्रार्थितवान सांबशिवह तदा ते सूचितवंतह कुसीदवनिक गोविन्दह प्रार्थितवचे रुनं प्राप्येत इति तदा नुगुनं सांबशिवह गोविन्दस्य समीपमगत्व स्वकस्तम निवेध्य सहस्रम रुप्यकानी रुनरूपेन ददातु इती तम प्राथितवान तदा गोविंदह तम आपादमस्तकं दृष्ट्वा भवान एवखलू सांबशिवनामकह माम जानाती अपी भवान इती उपहासपूर्वकं उक्तवान भवन्तम कोवान जानाती श्रेमन एतस्मिन ग्रामे इती उक्तवान सांबशिवह मया चिंतितम आसेत भवान ना जानियात यत अहम कह इती इतह इतह पूर्वं माम दृष्ट्वा अपी कदापी भवाम मामन नमस्कृतवान आसेत महत धार्ष्ट्यम भवतह इति कोपेन उक्तवान गोविंदह अध्यानवशात कृतह दोशह क्षंतम्यह इति वदन गोविंदं नमस्कृतवान सांबशिवह चंडमारुतक कारणतह खलू येशह नमस्कारह एताद्रुषह नमस्कारह ग्रामस्थैही सर्वैही अपी क्रियते भवतह तू महान अहंकारह अतह भवता साष्टांग नमस्कारह इव करणीयह इति उक्तवान गोविंदह साष्टांगम नमस्कृत्य गोविंदतह धनं प्राप्य ततह प्रस्थितवान सांबशिवह दूरात एव एतत सर्वं दृष्टवान मीरभद्रह गोविंदसमीपम आगत्य उक्तवान अलपस्य धनस्य निमित्तं गोविंदाय साष्टांग नमस्कारह समर्पितह कलूभवता अहू लज्जावहं एतत्थ। इती तदा सांबशिवह शांतस्वरेन उक्तवान किम्तेन मत्तह एतस्यरुनस्य प्रदिप्राप्त्यर्थं गोमिंदेन चत्वारह साष्टांग नमस्कारह मह्यं अर्पनियाह भविश्यंति इदि